दिग्रस शहर और तहसील में रेती से भरे तेज रफ्तार टिप्परों का आतंक जारी है। सोमवार की रात को एक तेज रफ्तार टिप्पर नियंत्रण छूटने से नदी में जा गिरा, जिसमें सवार दो लोग जख्मी हुए हैं। इसके अलावा एक सप्ताह के भीतर रेत से लदे टिप्परों से हुए अन्य दो सड़क दुर्घटनाएं सामने आई है, जिसमें एक घटना में एक शख्स की मौत भी हुई है। तहसील और पुलिस प्रशासन के होते हुए भी रेती टिप्पर के बेलगाम चालक और मालिकों के दिलों में कोई खौफ नजर नहीं आ रहा है। पेश है दिग्रस से संवाददाता जुबैर खान की ये रिपोर्ट।
एक तरफ रेती तस्करों और रेती माफियाओं की मनमानी से न सिर्फ पर्यावरण का संतुलन खतरे में पड़ गया है, बल्कि दूसरी तरफ रेती से लदे तेज रफ्तार टिप्पर या ट्रकों का आतंक दिग्रस शहर और परिसर की सड़कों पर देखने मिल रहा है। अचंभा इस बात का भी है कि बेपरवाह तरीके से ट्रक दौड़ाने वाले टिप्पर चालकों और मालिकों की बेलगाम हरकत पर संबंधित प्रशासन आंखें मूंद कर बैठा है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि दिग्रस शहर और तहसील में एक सप्ताह भर के भीतर घटित 3 भीषण सड़क दुर्घटनाओं में तेज रफ्तार रेती के टिप्पर शामिल थे। बीती रात यानी सोमवार को स्मशान भूमि परिसर के पुल की रेलिंग को तोड़कर रेती से लदा एक ट्रक धावंडा नदी में जा गिरा, जिसमें सवार 2 लोग बुरी तरह जख्मी हो गए। हादसा इतना भीषण था कि दिग्रस आर्नी बाईपास पुल का साइड वॉक और रेलिंग बुरी तरह से टूट गई। रात 10 बजे के करीब घटित इस घटना के बाद घटनास्थल पर लोगों का हुजूम उमड़ पड़ा था। गौरतलब है कि इससे पहले भी 7 मई शनिवार को शहर के छत्रपति शिवाजी महाराज चौक में दोपहर 1 बजे एक दुपहिया वाहन रेत से लदे एक ट्रक की चपेट में आ गई थी। इस भीषण दुर्घटना में दुपहिया वाहन चकनाचूर हो गया था। वहीं दुपहिया वाहन सवार किस्मत से बच निकला था। इसके बाद हाल ही में 15 मई रविवार को आर्नी दिग्रस रोड पर महागांव के करीब रास्ते पर खड़े सीमेंट ट्रक को पीछे से आ रहे रेती के तेज रफ्तार ट्रक ने टक्कर मारी, जिसमें ट्रक में सवार मंगरूलपीर निवासी रवि पवार नामक एक शख्स की मौत हो गई। सूत्रों की माने तो ताज्जुब इस बात का है कि इन तीनों सड़क दुर्घटनाओं में शामिल सभी ट्रक और टिप्पर मंगरूलपीर निवासी एक शख्स के बताए जा रहे हैं, जिसके टिप्पर चालकों ने शायद टिप्परों को तेज गति से दौड़ाकर लोगों के जान माल के साथ खेलने की कसम खा रखी है। इन बेलगाम रेती ट्रक ड्राइवरों की हरकत से कानून के दायरे में रहकर रेती का ठेका चलाने वाले लोगों का भी नाम खराब हो रहा है, क्योंकि दिन हो या रात टिप्पर चालक सिर्फ शहर और परिसर की सड़कों पर पुलिस स्टेशन के सामने से भी हवा से बात करते हुए गुजरते हैं। सूत्रों की माने तो अवैध तरीके से रेती ढुलाई में लिप्त वाहन राजस्व विभाग को झांसा देकर रात के समय धुआंधार तरीके से ट्रकों को दौड़ाते हैं। बहरहाल दिग्रस शहर और तहसील की जनता राजस्व विभाग और दिग्रस पुलिस को सुस्ती छोड़कर सख्ती से रेती टिप्परों को बेछूट तरीके से दौड़ाने वालों पर नकेल कसने की मांग कर रही है, क्योंकि इन टिप्परों का आतंक को समय रहते अगर नियंत्रित नहीं किया गया तो भविष्य में किसी बड़ी दुर्घटना को नकारा नहीं जा सकता। बहरहाल सोमवार को हुए इस दुर्घटना के संदर्भ में दिग्रस पुलिस थाने के पुलिस निरीक्षक पांडुरंग फाड़े ने बताया कि इस मामले में 279 और 337 के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है और आगे की जांच जारी है। BCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।